नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Google AdSense का आईडी वेरिफिकेशन कैसे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि Google AdSense को जो है आईडी वेरिफिकेशन करने के लिए आपको कौन से आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए, आपके पास या तो pan card होना चाहिए, या तो जो है ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, या तो पासपोर्ट होना चाहिए, या फिर जो है वोटर id card होना चाहिए। जो आई जो है चारों आईडी मैंने अभी बताया उसमें से कोई भी एक आईडी आपके पास होना चाहिए। तो आपको क्या करना है कि उस आईडी का जो है फ़ोटो खींच के फ्रंट वाला भी और बैक वाला, मतलब कि आगे वाला भी और पीछे वाला भी, आपको फ़ोटो खींच के अपने मोबाइल फ़ोन में रख लेना है। फ़ोटो खींचते समय दोस्तों आपको ध्यान देना है कि आपका फ़ोटो ब्लर नहीं आना चाहिए, मतलब कि क्लियर आना चाहिए, उस पर फ्लैश वगैरह कोई नहीं जलना चाहिए कि आप फ्लैश जलाकर फ़ोटो को क्लिक करें उस पर फ्लैश आ जाए। और जो है आप, आपके आईडी कार्ड का कोई भी कोना कटा हुआ नहीं होना चाहिए, मतलब कि पूरा अच्छी तरीके से एकदम क्लियर आपकी आईडी का फ़ोटो होना चाहिए। तो फ़ोटो खींचने के बाद आपको अपने मोबाइल में सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपको आगे का प्रोसेस कैसे करना है मैं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर बताने वाला हूं। तो दोस्तों मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुका हूं। तो मैं चलता हूं अपने AdSense पे। AdSense पर जाने के लिए मैं गूगल पर क्लिक कर देता हूं। उसके बाद यहाँ सर्च बार में टाइप करता हूँ AdSense, उसके सर्च कर देता हूँ। फिर दोस्तों जो है आपको सबसे ऊपर वाली वेबसाइट पर क्लिक करना है, adsense dot google dot com, और आगे जो है स्टार्ट, तो इस पर पहले वाले पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ऐसा पेज आएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है और साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो मैं अपने AdSense वाली जो है जीमेल आईडी से लॉगिन हो जाता हूँ, जिस पे मेरा AdSense बना हुआ है। इस तरह से आपको भी लॉगिन हो जाना है उस जीमेल आईडी से जिससे आपने जो है अपना AdSense बनाया है। तो दोस्तों मैं अपने AdSense पर आ चुका हूं। तो सबसे पहले तो मैं इसको डेस्कटॉप साइड में इनेबल कर लेता हूं। इनेबल करने के लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पे डेस्कटॉप साइड के सामने क्लिक कर देना है। ये डेस्कटॉप मोड में जो है ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ध्यान से देखना। अब मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ दोस्तों। जूम करने के बाद आपको ऊपर कोने में जाना है, बाईं तरफ यहाँ पे तीन लाइन मिलेगी, तो आपको तीन लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, पेमेंट पर क्लिक कर देना है। फिर वेरीफिकेशन चेक का ऑप्शन मिलेगा, तो वेरीफिकेशन चेक पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है मुझे ऑप्शन मिल गया है वेरीफिकेशन करने का, आईडी वेरीफिकेशन। उसके पहले यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है कि your payments are on hold, you need to verify your identity to receive payment are जो है ads will stop showing by March दो सत्ताईस दो हज़ार चौबीस। कहने का मतलब कि अगर सत्ताईस मार्च 2024 तक मैं आइडेंटिटी वेरिफिकेशन नहीं करता हूं तो मेरा मेरे चैनल का एड्स बंद कर दिया जाएगा और अर्निंग भी स्टॉप हो जाएगी। तो जो दोस्तों यहाँ पे आगे के स्टेप पे जाने के लिए, मतलब आईडी वेरिफिकेशन करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं टेक एक्शन का ऑप्शन है, तो इसी टेक एक्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कह रहा है provide some info about yourself to continue, मैं वेरीफाई now पर यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ।
उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जो है आईडी आपके पास चार तरह की दिखाई जाएगी। देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, पहला ड्राइविंग लाइसेंस, पास दूसरा पासपोर्ट, तीसरा pan card और चौथा वोटर कार्ड, जो कि मैंने शुरू में बताया था। तो इनमें से आपके पास कोई एक आईडी कार्ड होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे स्टार्ट वेरिफिकेशन का ऑप्शन है, तो मैं स्टार्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक कर देता हूँ। फिर दोस्तों आपके सामने एक नया पेज खुल के आएगा। तो यहाँ पे आपको अपना लीगल नेम डालना है जो कि आपके आईडी कार्ड में हो, जिस आईडी से आप वेरिफिकेशन कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे नेम डाल देता हूँ। तो दोस्तों मैंने अपना नेम डाल दिया है, संजय कुमार पटेल। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट आईडी टाइप, यहाँ पे इसके सामने तीर है, इस पर क्लिक करना है। आप कौन सी आईडी से जो है वेरिफिकेशन कर रहे हैं उस आईडी पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, जैसे कि driving licence, passport, PAN card, voter card. तो मैं वोटर कार्ड से कर रहा हूँ तो वोटर कार्ड पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है आईडी अपना अपलोड करना है। नीचे आपको अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है। पहला है आपको फ्रंट ऑफ आईडी, मतलब कि आपके आईडी का फ्रंट वाला आपको अपलोड करना है, अपलोड के ऊपर क्लिक करना है। तो दोस्तों मेरा फ्रंट आईडी अपलोड हो चुका है। उसके बाद बैक आईडी अपलोड करना है। तो मैं आपको बता देता हूं कि जैसे ही आप अपलोड पर क्लिक करेंगे तो सीधा गैलरी में आप जाएंगे। गैलरी से आपको अपना आईडी सेलेक्ट कर लेना है, अपलोड हो जाएगा। तो बैक आईडी अपलोड करने के लिए मैं बैक आईडी के नीचे अपलोड पर क्लिक कर देता हूं। तो दोस्तों मेरी बैक आईडी भी अपलोड हो चुकी है। उसके बाद मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूं। उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो है इंटर एड्रेस, मतलब कि आपको अपना एड्रेस डालना है, वही एड्रेस जो आपके आईडी कार्ड में है या फिर जो है आपको जिस एड्रेस पर डालेंगे उसी एड्रेस पर आपका गूगल पिन आएगा। तो मैं अपना एड्रेस फिल कर देता हूं, उसके बाद सबमिट कर देता हूं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपना एड्रेस डाल दिया है। मैंने अपना एड्रेस डाला है, तहसील डाला है, सिटी डाला है, पिन कोड डाला है, स्टेट डाला है, उसके बाद कंट्री डाला है। सब कुछ डालने के बाद आपको नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैंने आईडी वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस होता है वो कंप्लीट कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस, मतलब कि प्रोग्रेस में है। यहाँ पे ये कह रहा है कि जो है फ्यू डेज, मतलब कि कुछ दिन या कुछ घंटे लग सकते हैं इसको डन होने में, इस प्रोसेस को। उसके बाद दोस्तों यहाँ गॉट it का ऑप्शन है, मैं गॉट it पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से जो है आपको भी कर देना है। आपका जो है कुछ टाइम में जो है कंप्लीट हो जाएगा, कुछ घंटे या कुछ दिन जो है आपको वेट कर लेना है। तो दोस्तों आपका वेरिफिकेशन जब हो जाएगा कंफर्म तो आपको इस तरह से एक मेल आ जाएगा। आप देख सकते हैं ऊपर लिखा है गूगल जो है गूगल की तरफ से आइडेंटिटी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल। चेक करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर बाईं तरफ कोने में तीन लाइन पर क्लिक करना है, फिर से आपको पेमेंट पर क्लिक करना है, उसके बाद वेरिफिकेशन चेक पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट, इस तरह से कंप्लीट आपका हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना अपने दोस्तों में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबाना, क्योंकि इस तरह की वीडियो आगे भी आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। तो फिर दोस्तों फिर मिलूंगा किसी अगले वीडियो में नए टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।